आज की वीडियो में हम experience करेंगे कुछ बहतरीन sci-fi adventure movies जिसमें से कुछ की concept आपके दिमाग घुमा कर रख देगी हमारी future की दुनिया से रूबरू कर आईगी तो आज की वीडियो में हम ऐसे ही top 10 जबर जस्त mind blowing sci-fi adventure movies लाए हैं जिसमें top 3 bonus movies भी होंगी जो हमेशा की तरह top class की होंगी तो एक भी मिस ना करिएगा ऐसे ही और वी एडवांस और फ्यूचरिस्टिक दुनिया को experience करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर दबाईए नमबर 7 की मुवी एक ऐसा एलियन आपके दिमाग में घुसकर आपको कंट्रोल करें इंसान कौन एलियन कौन आपको ही पता ना चले कॉंसेट भाई काफी इंट्रेस्टिंग है 2016 की sci-fi action के साथ दा फिप्ट वेव एक अंजान सी दिखने वाली बड़ी सी स्पेसिप से आया एक ऐसा एलियन जो सित्धा आपके दिमाग में घुसकर आपको कंट्रोल करता है एलियन अटाइक की आखरी और फिप्ट वेव आने वाली है जिसमें पूरे मानोजाती खतम हो जाएंगे आखरी ये फिप्ट वेव है क्या और कैसे इस दुनिया को बचाया जा सकता है आप मुवी में देखो भाईस के कंसेप्ट काफी कमाल की थी पर उस लेवल की इंप्लिमेंटेशन देखने को नहीं मिलती सस्पेंस तो किरियेट करते हैं पर एंड में वही टिपिकल सा लीड एक्टरेस के लिए भाईस मुवी को जरूर देखिये एक खास बात बताओ भाईस फीमेल लीड एक्टरेस की वो हिंदी डविंग भाई काफी सेडेक्टिव है मुवी नेट्फिक्स पे अविलेबल है जरूर देखिये नमबर सिक्स की मुवी आपने कभी सोचा हमारी ग्रह से दूर कोई और प्लाइनेट से हमारी प्रित्वी पर नजर रखा जा रहा है क्या हो जब हमारी प्रित्वी पर एलियन अटाइक कर दे आप कैसे सर्वाइब करिएगा ये मुवी आपको दिख लाईगी हम बात करें तूथ होजन फाइब की साइफाई एक्सन के साथ टॉम क्रूस की वार अप दा वर्ल भाई हमारी धरती फटकर अंदर से एलियन निकल रहे हैं और लोगों को बिजली के जटके देकर मार रहे हैं चारों तरफ अफरा तफरी मची है इसी सिच्वेशन में अपने फैमिली के साथ खुद को भी सर्वाइब करना है मुवी की सबसे खास बात लगी भाईस के तबाही वाले वो एक्सन सीन मुवी थोड़ी पुरानी जरूर है इसके एक्सन सीन के साथ इसके सेनोमेटोग्राफी वो तबाही वाली दुनिया आपको हीने ना देगी बस भाई इसके नेगेटिव प्वेंट वो एलियन हमारे धर्ती के नीचे कहां से आए वो सही से किलियर नहीं होता बाकी अब टॉम क्रूस के लिए मुवी सित्था देख डालो हीन्दी डविंग के साथ अवेलेबल है नमबर फाइब से पहले बोनस नमबर वन की मुवी यारेक AI रॉबोट जब अपने आप पे आजायना तो भाई कितनी तबाही मचा सकती है ये मुवी आपको दिख लाएगी टन्यो निटो की होरर साइफाइ थेलर के साथ मेगन भाई एक क्यूट सी दिखने वाली डॉल भी इतनी तब भाही मचा सकती है आपने सुचा ना होगा एक दम खतर नाक टाइब भाई जरूर देखिये हिन्दी डविंग के साथ अवेलेबल है नमबर फाइब की मुवी 2007 में वो गाड़ी से रॉबोट बनने की कॉंसेप्ट काफी यूनिक था भले इसके जैसे जैसे पार्ट आते गए मुवी थोड़ी डाउन ग्रेट होती गई लेकिन फिर भी भाई आज भी इसके एक्शन सीन हमें वो एज ओफ सीट वाली एक्सपिरियन्स कराती है हम बात करें हाली में इसके 7 पार्ट रिलिस किया गया तुथ 2007 से अब तक टोटल 7 मुवी का कलेक्शन साइफ़ा एक्शन एडवेंचर के साथ ट्रांसफोर्मर्ट फिल्म सीरीज दूसरे ग्रह से आए कुछ एडवांस रोबोट जो हमारे धरती पे आगीरते हैं एक ऐसी चीज के लिए जिसमें ultimate source of energy भरी है कुछ भी कहो यार ये दो बड़े बड़े रोबोट के बीच की वो fight scene देखने में मज़ा बहुत आता है इसमें कोई सक नहीं भाई मैकल बे ने पूरी focus इसके action scene में डाल रखी है जिसके वज़ा से भाई मुवी की story थोड़ी फीकी पढ़ आती है सायाद इसलिए हम audience के बीच मुवी की publicity कम होती गई लेकिन फिर भी भाई इनकी रॉबर्स आज भी कमाल ही है इसके action scene आपको पूरी तरह से satisfy करेंगी जरूर देखिये इसके सारे पाट हिंदी डबिंग के साथ अब बेजेबर नमबर फोर की मुवी भाई जब हॉलिवूड में quality के नाम पर एक ही जैसे अगिसा पीटा concept दिखा रहे थे तब भाई इस मुवी के fresh और खातरना concept ने हमारी दिमाग घुमा कर रख दिया ऐसी ही कुछ खातरना concept चाहिए अब हमें हम बात करें नेट्फलिस की तरब से जिसके सेकेंड पाट हाली में हिंदी डबिंग के साथ रिलिस किया गया साइफाइ मिस्टि रामा के साथ बर्ड बॉक्स और बर्ड बॉक्स बारसेलोना भाई एक ऐसी अद्रिस्य चीजिसे देखते ही आप अपने आपको बहरायमी तरीके से माट डालते हो जिसके वज़ा से पूरे सहर खौफ में है चारो तरफ अफरा तफरी मची है लोग आखों में पट्टी बांद कर घर से बाहर निकल रहे हैं बीना देखे भाई इस दूनिया में आप कैसे सरवाइब करियेगा आपको ये मुवी एक्सपिरियेंस कराएगी फ्रेस कॉंसेप्ट के साथ ऐसी एपोक्लिक्टिक दूनिया पे बेजड मुवी देखने में भाई मज़ा बहुत आता है बस एक बात खट की कुछ लोगों को चुना गया है लोगों को ट्रैप कर उस चीज के सामने एलाना है पर उन्हें कुछ नहीं होता कैसे इसका जवाब मुवी में नहीं मिलती जो इसका सबसे बड़ा नेगेटिव पॉइंट भी है बाकी इसके कॉंसेप्ट के लिए आप जरूर देखिये इसके सेकेंड पार्ट नेट्फिक्स पे हिंदी डबिंग के साथ अवेलेबल है नमबर थिरी से पहले बोनस नमबर टू की मुवी वंडर यूमन के बाद डीसी की डूबते हुए नईया को बचाया है तो इस कैरेक्टर ने जिससे डीसी यूनिवर्स की तरब से हाली में रिलिस किया गया साइफाइ फैंटेस्टी एडवेंचर के सर्था फ्लेस मुवी में भाई वही टाइम ट्रेवल वाली खिचडी देखने को मिलेंगी अब डीसी भाई अपनी गलतियों से धीरे धीरे सीख रहा है कैरेक्टर के बीच वो इमोशन डालने की कोशिस कर रहा है आप मुवी को देखिए आपको पूरी तरस से इंटर्टेन करेगी हिंदी डबिंग के साथ अवेलेबल है नमबर थरी की मुवी फ्लूचर की दुनिया वो टेक्नोलोजी देखना हमें काफी पसंद है नमबर थरी की मुवी आपको एक्सपीरियन्स करा सकती है जहां की टेक्नोलोजी इतनी डेबलब कर ली गई है कि इंसानों की क्लोन बनाया जा सकता है 2017 की साइफा एक्सन के साथ ब्लेड रणर 2049 तो स्टोरी एक ऐसे ही पुलिस आफिसर की है जिसे एक ऐसे ब्लेड रणर की तलासा जो सदियों से गायब है कहानी में ट्विस तो तब आता है जब उन्हें पता चलता है कि वो क्लोन नहीं एक इंसान है उसके बाद की स्टोरी आप मुवी में देखो भाई वो अपने आपको ढूनने की जर्नी काफी इंट्रेस्टिंग होती है बस भाई इसके लिए रखनी पड़ेगी आपको पूरी पेसेंस जो इस मुवी का सबसे बड़ा नेगेटिब पॉइंट भी है क्या जरूरत थी करीबन पौने तीन घंटे की मुवी बनाने की हिंदी डबिंग के साथ प्राइम वीडियो पे अविलेबल है अन्तरिक्ष में हुए हमले की वज़ा से एलियन ने हमारी चंदर्मा को बरबाद कर दिया जिसके वज़ा से हमारी प्रित्वी भी थबाह हो चुकी है लोग एक टाइटन नामक्त ग्रह पर रह रहे हैं जहां हमारे हीरो को असमान में बने स्टेशन में रहकर प्रित्वी के ड्रोन को रिपेर करना है एक दिन एकदम से उन्हें कुछ ऐसा पता चलता है जिसे देखकर भाई आप पूरी तरह से सौक हो जाते हो वो क्या है भाई आप मुवी में देखकर एक्सपीरियंस करो बात करें मुवी की सबसे बेस्ट पाट की तो भाई इसके पोस्ट अपोकलिक्टिक दूनिया की वो सैनोमेटोग्राफी भाई कमाल की है उपर से टॉम कुरूसर की होना भाई एक अलग ही सैटिसफेक्शन देगी जरूर देखिये हिंदी डविं के साथ अवेलेबल है नंबर वन से पहले बोनस नंबर थिरी की मुवी भाई इसके कॉंसेप्ट को समझने के लिए आपके दिमाग को हाईस्ट लेवल पर ले जाकर समझना होगा नहीं तो भाई पूरी मुवी खतम कर लिया उसके बाद आपके अंदर सवाल रह जाएंगे कि ये क्या देख लिया मैंने मुवी हमें दिखाना क्या चाह रहा था क्योंकि भाई टाइम ट्रेवल जैसी complicated theory पर बनी मुवी को समझना इतना आसान नहीं तो 2014 की sci-fi action के साथ predestination टाइम ट्रेवल पर बेस्ट मुवी देखना पसंद तो जरूर देखिए आपका दिमाग घुमा कर रख देगी मुवी हिंदी डविंग के साथ अबिलेबल है नमबर वन की मुवी भाई एक दम आउट आफ दी बॉक्स मुवी है आज से 50 साल बात भी इस मुवी को देखेंगे ना भाई तब भी इस मुवी के concept दिमाग खुमा देने वाली होगी गजब की सोचे 22 मुवी के डिरेक्टर की इनकी हर एक मुवी उठा कर देख लो आपको सोचने पर मजबूर कर देगी कि ये बन्दा काइम टेवल कर कहीं फ्यूचर से तो नहीं आया हम बात कर रहें हॉलिवुड की वन अब दा बेश डिरेक्टर क्रिस्टाफर नॉलेन की साइफ़ा एक्षन के साथ टीनेट क्या बताए भाई ऐसी मुवी की स्टोरी के बारे में ऐसी कॉंसेप्ट को समझने के लिए भाई पूरी की पूरी सीरीज भी बनाई जाए तो कम पढ़ जाएगी फ्यूचर की एक ऐसी टेक्नोलोजी अगर गलत हातों में पढ़ गई तो पूरी दुनिया खतम हो सकती है जिसे हमारे इस दुनिया को एक CI एजेंट को बचाना है ये भाई हम सिर्फ सिंपल सी स्टोरी बता रहे हैं इस कॉंसेप्ट को भाई क्रिस्टाफर नॉलेन ने डारेक किया है तो आप सोच भी नहीं सकते किस लेवल की होगी रिवर्स एंगल को इस तरह से हमारे सामने रखा है कि आज तक आपने ऐसा एक्सपिरियंस ना किया होगा ऐसी मुवी को आप जरूर देखिए हिंदी डबिंग के साथ अबेलेबल है तो भाइसीर पैसी क्वालिटी के लिए आपके तरफ से एक सब्सक्राइब बनता है ना कर दीजी और आईस लिस्ट की बेगराण म्यूजिक और लेटेस्ट अपडेट के लिए हमारे टॉप प्रिव्यू इंस्टाग्राम पे थैंक यू फर वाचिंग टेक केर मिलते हैं ऐसे ही क्वालिटी के साथ